ओम शांति। आज 19 जून 2022 है और आज के महावाक्यों में बाबा ने हमें बताया है कि कैसे सहनशीलता हमारे परखने की शक्ति को बढ़ाती है और उसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो आइए जानते हैं इस संदर्भ में आज के बाबा के Avyakt Ishare, जिसमें सहनशीलता का गुण है, साक्षी बन ड्रामा की ढाल को पकड़ कर रहता है, उसमें परखने व निर्णय करने की शक्ति सहज आ जाती है। जितनी आप में सहन शक्ति होगी उतना सर्वशक्तिवान की सर्वशक्तियाँ स्वतः प्राप्त होती रहेंगी। सहन शक्ति वाले जो भी शब्द बोलेंगे वह साधारण नहीं होगा और कर्म भी जो करेंगे वह भी उसके प्रमाण ही करेंगे। तो जैसे एक मूर्ति होती है, उसको पत्थर से मूर्त बनने के लिए बहुत कुछ सहन करना पड़ता है। हर चोट, हर हथौड़ी, हर चीज़, सर्दी गर्मी, सब चीज़ों में उसको सहन करना होता है। अगर वो सहन नहीं कर पाती है तो बिखर जाती है। तो जितना जितना हम हर परिस्थिति में सहन करेंगे, हर प्रकार से हम हर परीक्षा में परखते जाएंगे, अनुभवी बनते जाएंगे। और ये अनुभव जो हर परिस्थिति का हमको होता है, यही हमारे परखने की शक्ति को बढ़ाता है। क्योंकि एक बार अगर हम अनुभवी बन गए तो अगली बार जब भी वो परिस्थिति आती है, हम पहले से ही परख लेते हैं। उस अनुभव के आधार पे हमें उस पर जीत पाने का रास्ता पहले से ही पता होता है। जिसको लाइफ में अनुभव ही नहीं, क्योंकि उसने उस परिस्थिति को सहन ही नहीं किया, किनारा कर लिया, मोड़ लिया, तो उसको कभी भी ये अनुभव और ये परखने की शक्ति समय पे मदद नहीं कर सकती। दूसरी बात बाबा ने बताई, ड्रामा की ढाल। तो जिस समय हम किसी भी परिस्थिति में सहन कर रहे हैं, उस समय ये सहन शक्ति बढ़ाने का साधन है साक्षी बनकर ड्रामा की ढाल को पकड़े रहना। और जितना जितना हम ड्रामा में साक्षी होकर के उस परिस्थिति को या उस आत्मा के पार्ट को या हम स्वयं के पार्ट को देखते हैं, उतना उतना बाबा हमें हर परिस्थिति अनुसार उस परिस्थिति को पार करने के लिए कोई ना कोई शक्ति दे रहे होते हैं।
अगर हम उस परिस्थिति में फंस जाएं तो हमारा मुख उस परिस्थिति की तरफ हो जाता है और शिव बाबा से, परमात्मा से हम बेमुख हो जाते हैं, तो उन शक्तियों को हम धारण नहीं कर पाते। लेकिन जितना जितना हम साक्षी होकर परिस्थितियों को देखते हैं, उतना उतना हम परमात्मा से मिल रही मदद को महसूस कर सकते हैं। तो साक्षी की ढाल, परमात्मा की शक्तियाँ अर्थात प्राप्तियाँ, परखने की शक्ति, ये सब हमें सहनशीलता से अपने आप मिल जाती हैं। और फिर बाबा ने इसका आज हमको प्रैक्टिकल रिजल्ट बताया कि सहनशील आत्मा के दो शब्द भी साधारण नहीं होंगे, क्योंकि वो अनुभव युक्त होंगे, क्योंकि वो शक्ति युक्त होंगे, इसलिए उनसे भी अन्य आत्माओं को प्राप्तियां सहज होंगी। ओम शांति।